हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Rakhi's kitchen corner में। तो फ्रेंड, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ बिहार के छठ पूजा में बनने वाली ठेकुआ की recipe, जो कि बाहर से बिल्कुल ही क्रिस्पी और अंदर से एकदम ही नरम होती है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस recipe को बनाना। तो इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे एक बड़े कप maida लिया है। आप चाहे तो इसकी जगह गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे सेम मेजरिंग कप से आधे कप बारीक वाली रवा लेंगे, यानी कि सूजी। अब मैंने यहाँ पे फ्लेवर के लिए कुटी हुई इलायची का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो इसकी जगह इलायची के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब साथ ही मैंने यहाँ पे 2 चम्मच नारियल के बुरादे का इस्तेमाल किया है, जिससे कि जो ठेकुआ में है ना एक बहुत ही अच्छी सी रिचनेस डेवलप हो जाएगी। साथ ही मैंने यहाँ बारीक कटी हुई नारियल का इस्तेमाल किया है। जब आप ठेकुआ खाएंगे तो जब ये नारियल आपके दांतों में आएगी ना तो बहुत ही एक अच्छा सा फील आता है। साथ ही ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी सौंफ। सौंफ भी बहुत अच्छी फ्लेवर देगी ठेकुए में। अब इसमें जाएगा मोयम के लिए घी। घी मैं 2 चम्मच इस्तेमाल कर रही हूँ और बाद में हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम और घी का इस्तेमाल करेंगे। तो इसे हम अच्छे से सभी चीज़ों के साथ मिला लेंगे। तो जब हम ठेकुए में मोयम के लिए घी या तेल का इस्तेमाल करते हैं तो वो बिल्कुल प्रॉपर क्वांटिटी में होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपका मोयम कम हुआ तो ठेकुआ अंदर से सख्त हो जाएगा और अगर मोयम ज़्यादा हुआ तो हो सकता है कि आप तलते वक्त आपका ठेकुआ तेल में मतलब फैल जाए या फिर वो टूटने लगे। तो मैं अभी ठेकुए में और थोड़ी मोयम का इस्तेमाल करूँगी, तो मैं 2 चम्मच घी का और इस्तेमाल करूँगी। तो इसमें मैं 2 चम्मच घी और डाल देती हूँ और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है ताकि जो मोयम है हमारा अच्छे से, जो सारे मैदे हैं सूजी में अच्छे से मिल जाए। तो मैं इसे दोनों हाथ से मिलाती हूँ, अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो हमें दोनों हाथों की सहायता से इसे हमें काफ़ी अच्छे से मिक्स करना है। तो देखिए इस तरह से हम इसे मिक्स करेंगे, क्योंकि ये जो है ना बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप होता है इस ठेकुए का। तो ये स्टेप आपकी गलती ना हो। तो इन सभी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे शुगर यानी कि चीनी। चीनी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप मेरी तरह ज़्यादा शुगर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद हम इसका मोयम चेक करेंगे।
तो मोयम चेक करने का सबसे आसान तरीका कि जब आप इससे लेके मुट्ठी बनाएं तो मुट्ठी हमारी बन जाए, मतलब मोयम हमारा परफेक्टली लग चुका है। तो अब हम इसमें थोड़े थोड़े करके पानी ऐड करेंगे। तो हमें पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि हमें इसका डो तैयार नहीं करना है। बस हमें इसे इतना पानी डालना है इसमें कि बस ये एक बाइंडिंग फॉर्म में आ जाए। तो इसमें मैं बहुत थोड़ा पानी और इस्तेमाल कर रही हूँ, करीबन 1 चम्मच, और इसे हम मिला लेंगे अच्छे से। तो अब आप देख सकते हैं कि जो आटा है हमारा वो बाइंडिंग फॉर्म में आ चुका है। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये देखिए आटा जो है हमारा बाइंडिंग फॉर्म में आ चुका है। देखिए इसे हमें इतना ही बाइंड करना है, बहुत ज़्यादा इसे हमें मैशी या गीला नहीं करना है। तो बस अब हम ठेकुआ बनाने के लिए थोड़े पोर्शन आटा का लेंगे। ठेकुए का साइज आप अपने हिसाब से बड़ी छोटी कर सकते हैं। तो ठेकुआ दो तरह से बनता है, या फिर वो लंबे साइज़ में बनता है या फिर गोल साइज़ में बनता है। तो लंबे साइज़ के लिए आप इस तरह से आटे को इस तरह से लंबाई में हाथ से इसे शेप दे दें। और अगर आपको गोल आकार में ठेकुआ चाहिए तो इसका हम थोड़ा पोर्शन हाथ में लेके इस तरह से इसे हम लड्डू के फॉर्म में तैयार कर लेंगे। तो देखिए इसे हम इस तरह से दबाते हुए लड्डू के फॉर्म में इस तरह से तैयार कर लेंगे और इसे अब मैं साइड में रख देती हूँ। तो देखिए इसे ठेकुए बनाने का सांचा बोलते हैं, बहुत ही ईजिली मार्केट में अवेलेबल मिल जाता है। और अगर ये आपके पास नहीं है तो मैं उसका भी ऑप्शन बताऊंगी। तो सबसे पहले हम सांचे में ऑयल लगा कर सांचे को ग्रीस कर लेंगे ताकि जो हमारा ठेकुआ है वो सांचे में चिपकेगा नहीं। और इस तरह से हम लड्डू को रख के प्लेस करके इसे हम हथेली से दबा देंगे। तो इस तरह से हमारा ठेकुआ तैयार हो जाएगा। ये देखिए इसके ऊपर कितनी अच्छी डिज़ाइन आ चुकी है। और अगर आपके पास दो सांचा है तो आप एक सांचे को ऊपर प्रेस करके दूसरे सांचे पे दबाएंगे तो डिज़ाइन आपकी दोनों तरफ निकल के आ जाएगी। लंबे वाले ठेकुए को भी तैयार करने के लिए हम इस तरह से लंबे वाले पोर्शन को रख के दबा के और इस तरह से हमें निकाल लेना है। तो बहुत ईजिली ये तैयार हो जाता है। तो अगर आपके पास सांचा ना हो तो इस तरह की घसनी से भी हम ठेकुआ तैयार कर सकते हैं। तो बस इसके ऊपर हम इस तरह से रख के और हम इसे प्रेस कर देंगे। तो देखिए इसके ऊपर भी बहुत अच्छी डिज़ाइन तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए कितनी अच्छी हमारी डिज़ाइन तैयार हो गई है। तो इसी तरह से हम गोल वाले ठेकुए में भी डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं घसनी की सहायता से। तो ये देखिए इसमें भी कितनी अच्छी डिज़ाइन आ चुकी है। और अगर आपके पास घसनी ना हो तो आप इस तरह का छनोटा का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये तो सभी के घर में अवेलेबल होता है। तो सेम इसी तरह से हम इसके ऊपर रख के इसे हम प्रेस कर देंगे। तो इससे भी इस तरह से डिज़ाइन आपका तैयार हो जाएगा। या फिर आप इसे सिंपली हाथ से इस तरह से प्रेस कर दें।
और अब हम इसमें फोर्क की सहायता से इसमें हम पत्ते का डिज़ाइन बना सकते हैं। तो इस तरह से हम इसे फोर्क से दबा के और इसमें हम पत्ते वाली डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। तो आप इस तरह से कई चीज़ों का इस्तेमाल करके इसमें डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। घर में ही हमारे पास ऐसी चीज़ें होती है कि जिससे आप इसमें बहुत अच्छी अच्छी डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से हम सारे ठेकुए को तैयार कर लेंगे और बहुत ही डिफरेंट डिज़ाइन के ठेकुए तैयार कर सकते हैं हम इस तरह से इस्तेमाल करके किसी भी घर के चीज़ों को।
तो अब बारी आती है ठेकुए को फ्राई करना। तो जब भी हम ठेकुए को तलेंगे तो इसे हमें हल्के गरम तेल में तलना होता है। अगर ज़्यादा गरम तेल में आप इसे फ्राई करेंगे तो आपकी जो ठेकुआ है अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो 2 मिनट के बाद अब मैं ठेकुए को पलट देती हूँ। तो इस तरह से हम ठेकुए को पलटते हुए दोनों तरफ से इसे हमें पकाना है अच्छे से। और जो भी अभी प्रोसेस होगी सभी हम लो फ्लेम पर ही करेंगे।
तो इसे थोड़ी थोड़ी देर में दोनों तरफ से पलटते हुए पकाते रहें, जिससे कि जो हमारा ठेकुआ है अंदर से भी अच्छे से पकेगा और ऊपर से भी क्रिस्पी होगी।
तो इस ठेकुए को पकाने में मुझे करीबन 7 से 8 मिनट लग चुके हैं और दोनों तरफ से ठेकुआ हमारा अच्छे से पक चुका है। तो अब मैं सारे ठेकुए को एक छन्ने में निकाल लेती हूँ ताकि इस तरह से जो हमारा एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी निकल जाएगा हमारा। और ठेकुए में हमारा काफ़ी अच्छा कलर आया है, ठेकुआ हमारा दिखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ठेकुआ हमारा ठंडा हो चुका है, तो मैं इसे आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी करारी आवाज़ इससे आ रही है, जो कि बाहर से कितनी क्रंची हमारी ठेकुआ दिख रही है लेकिन अंदर से उतनी ही सॉफ्ट है। अगर आपको आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक अच्छी सी recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।